मुख्य मंत्री मनोहर लाल खटर ने गुरुवार को करनाल के अनमोल गार्डन में पहुँचकर भाजपा के जिला ध्यक्ष जगमोहन आनंद के पिता स्वर्गे प्रेमनात आनंद के रस्मक्रिया में भाग लिया उन्होंने कहा कि स्वर्गे प्रेमनात आनंद एक समाजिक वधार्मिक प्रविती के इंसान थे उनी के संसकारों की वज़े से आनंद परिवार आगे बढ़ रहा है आज इस रस्म क्रिया को शोक सभा ना समझ कर हमें प्रेणा सभा समझना चाहिए इस शोक सभा में अच्छे संसकारों के कारण ही हजारों लोग स्वर्गे प्रेमनात आनंद को श्रधांजली देने आए हैं संसकारों के कारण उन्होंने लोगों को नई प्रेणा दी है उन्होंने कहा कि आस्वर्गी प्रेमनात आनंद हमारे बीच में नहीं है प्रंतु उनकी द्वारा परिवार को दिये गए संसकार हमारे सामने है वह इस परिवार को बहुत वर्षों से जानते हैं इस परिवार के साथ उनके आत्मिक संबंध है उन्होंने इस दुख की घड़ सांसर संजे भाटिया ने आनन्द परिवार को सांत्वना देती हुई कहा कि घर में बुजर्गों का होना बहुत आवश्यक है उनकी शति को पूरा नहीं किया जा सकता उन्होंने कहा कि यह ना केवल आनन्द परिवार के लिए बल्कि भाजपा परिवार के लिए भी काफी के बाद उनको शर्वाजबे देने के लिए निया सर्व मस्तित हुआ है जैसी हमारी माननेता है सथीर आई शरीर नश्वर है आत्मा खामार है और जो उचाल करते हैं को शरील अपने सवरुख को बदता देना है बचे का शुशुकाल का शरील उस्मिनातमाती है वही शरील फुड़ा कशोर वस्था में और आलवस्था में जवावस्था में के पहुंचता है आत्मा वह एक शरील बड़िता ड़ the चिलिष्ण आगे बढ़नें के बाद आतमा होती होती है श्रील बिडवस्था में करुंचता और श्रील नश्रा है जो िम्हें कर वोुदे हुआ श्रील समर्थ होता तो आतमां पिर से और से न किसी जीवकर पुष्श करती है तो यह आत्मा का चाटर यह रगाता चलता है जब शरीर शूटता है तो हम उस जवंगत आत्मा के शरीर को जाने के बाद शर्वंजि लिए पुकरने हाथे अगारे पीचे में शरीर को नहीं है आत्मा चाटर यह रीड़ी है JBD banquets लाए है Incredible Marriage Palace, Rajgharana and the finest banquet hall, Jyoti Garden air-conditioned, lush green lawns, state-of-the-art lightning a perfect venue for wedding, launching and parties Rajgharana and Jyoti Garden, a JBD banquets enterprise